हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग? आप सभी को मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो उससे पहले गुड मॉर्निंग। अभी सुबह का लगभग साढ़े नौ बज रहा है तो हम लोगों ने सुबह का खाना वगैरह भी खा लिया है। तो अभी मैं काम बेडशीट जो ये वाला बेडशीट वगैरह चेंज करूँगी, पुराना वाला बेडशीट वगैरह बिछाऊँगी, क्योंकि आज हम लोग जा रहे हैं finally mayke. तो इस बार दो या तीन महीनों के लिए ही मैं वहाँ रहूँगी। तो बांजी को छोड़कर ही जाएँगे वहाँ पर। पहले अपने बांजी को अपने घर छोड़कर जाएँगे, क्योंकि वो बांजी मेरे हस्बैंड जी ने उसको लाया था वो जाने से पहले, क्योंकि मेरा तबीयत ख़राब ही रहता है, इसी वजह से वो बांजी को लेकर आए थे। तो मैं इसे झटपट से पैक कर लेती हूँ। सारा सामान मैं अलमारी में ही रख दूँगी, क्योंकि घर में तो इतना कोई नहीं है। तो यहाँ पर देखिए बच्ची आकर क्या बोल रही थी, मैंने उसको भगा दिया क्योंकि वो नंगा आई थी। तो मैं बोल रही थी अब मेरे घर में तो कोई भी नहीं रहता, मैं और मेरे ससुर जी ही रहते हैं, तो मेरे हस्बैंड जी तो बाहर ही रहते हैं, तो इसलिए यहाँ पर सोने वाला भी कोई भी नहीं है। अगर बहुत सारे लोग होता तो कोई ना कोई सो ही लेता, लेकिन यहाँ पर घर में तो कोई भी नहीं है, तो इसलिए ये सब पैक करके ही रखना पड़ता है। रखूँगी क्योंकि मुझे अभी कहीं जाना है। तो भैया लोग भी बोल रहे थे आज स्ट्राइक है, शायद वो आ पाएंगे या नहीं। पता ही है कि मेरे घर में कोई भी नहीं रहता, मैं और मेरे ससुर जी, ज़्यादातर लोग नहीं रहते, मैं और मेरे ससुर जी रहते। अभी मेरे हस्बैंड जी तो कभी-कभी आते हैं, वो तो बाहर ही रहते हैं काम के लिए, तो इसलिए यहाँ पर सोने वाला भी कोई नहीं है। अगर घर में बहुत सारे लोग होते तो कोई ना कोई यहाँ पर सो ही जाता, लेकिन घर में तो उतने सारे लोग ही नहीं है सोने के लिए। तो ससुर जी एक ही रहे, अकेले ही रहेंगे, तो वो तो हॉल में ही सोएंगे। तो इन सब, इनसे इसके लिए इन सबको मैं पैक करके अलमारी में रख दूँगी, क्योंकि यहाँ पर चूहे वगैरह आजकल बहुत हो गया तो सब काट देंगे। तो ये जो बेडशीट तो है ये नया है, मुझे धोने का टाइम भी नहीं मिला है, अभी मुझे कहीं पर जाना भी है, तो इसलिए मैं इन सबको फटाफट से अलमारी में रख दूँगी। उसके बाद ही देखते हैं भैया लोग क्या बोलते हैं। आज सब लोग बोल रहे थे आज स्ट्राइक भी है, तो आप आते हैं या नहीं। अगर नहीं आए तो मैं जो डेली यूज़ करती हूँ ये सब कपड़े अभी अलमारी में नहीं रखूँगी, जब जाऊँगी तभी रखूँगी। अगर वो लोग आएंगे तो मैं ये सब अलमारी में ही रख दूँगी, तो उसके बाद ही उसको फ़ोन ही बाद में करूँगी। अभी मैं तैयार हो जाती हूँ, मेरे जाने का टाइम भी हो गया। तो चलिए मैं जिस जगह में बोल रही थी उसी जगह में जा रही हूँ।
तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने बीच का जो वीडियो है वो तो मैंने शूट ही कर नहीं पाई क्योंकि मैं वहाँ से आई, जो जिस काम के लिए मैं गई थी वहाँ से आई, उसके बाद ही मैं ऐसे ही पड़ी रही क्योंकि भैया लोग फ़ोन करके बोला क्योंकि वो लोग नहीं आएँगे। तो अचानक से ही वो शाम को बोले थे, हम लोग तो पहुँच गए, तुम तैयार होगी। तो इसलिए मैं फटाफट से तैयार होगी तो पैकिंग वगैरह भी मैंने आप सबको नहीं दिखाया है। तो अभी हम लोग गाड़ी में उठ गए तो बांजी को भी छोड़ के ही आएँगे अभी घर में उसके। तो फ्रेंड्स देखिए finally मैं आकर पहुँच गई mayke. ऐसे तैयार भी नहीं होकर आई, बस ऐसे ही झटपट से तैयार होना था तो ऐसे ही कपड़े पहन कर आ गई। वैसे भी शाम हो चुका था तो देखने वाला भी कोई भी नहीं था। मम्मी यहाँ पर खड़ी भी थी तो देख रही थी कब हम लोग आएँगे। तो यहाँ पर देखिए मम्मी आते ही मुझे आम काट कर दिया था तो वही मैं यहाँ पर खाने के लिए बैठी हूँ। अभी थोड़ा थोड़ा अंधेरा तो हो ही गया है। तो चलिए तो मैं अभी मम्मी को बोल रही थी वो आम इतना टेस्टी था, बहुत ही मीठा था तो वही बोल रही थी। मम्मी भी अभी जस्ट बहुत शाम अंधेरा होने ही वाला है तो पूजा का टाइम भी हो गया तो इसीलिए वो नहाने के लिए चली गई। तो यहाँ पर देखिए भैया बार बार बोल रहे थे, भूख लग रहा है मुझे, एक मैगी बना कर दो। तो वही मैं मैगी बना रही हूँ उसके लिए। मैंने सोचा दो ही बना लेती हूँ, लेकिन मैंने तो अभी अभी आम खाया तो अभी भैया के लिए सिर्फ बना देती हूँ, ये सोच कर भैया के लिए मैगी बना रही हूँ। अभी मैं सिंपल सा ही मैगी बनाती हूँ, मसाला तो पैकेट में ही पहले से ही देते हैं, थोड़ा सा नमक ही इसमें ऐड करूँगी। तो ज़्यादातर जब कुछ कोई कोई लोग सब्ज़ी वगैरह सब्ज़ी वगैरह देकर ही मैगी बनाते थे, लेकिन मुझे ऐसा मैगी पसंद नहीं है। मुझे सूप वाला मैगी ही पसंद है तो वही सिंपल सी तरह, सिंपल की तरह ही मैगी बना रही हूँ मैं। तो चलिए मैं इसको झटपट से बना लेती हूँ, दो तीन मिनट में ही पक के ख़त्म हो जाता है मैगी। तो फ्रेंड्स यही है मेरा आज का छोटा सा ब्लॉग। तो कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलिए जितने भी मेरे सब्सक्राइबर हैं मुझे इतना अच्छा अच्छा कमेंट करते हैं तो उसके लिए सबके, उन सब के लिए मैं सबको धन्यवाद बोलती हूँ। तो यही तक था मेरा आज का ब्लॉग। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें और लाइक करें, शेयर करें <laughs> अपने दोस्तों के साथ। जो चलिए यहीं पर मैं आज का ब्लॉग एंड करती हूँ।